नगणिगम शिम्ला के चुनाप को लेकर एक बड़ी खबर आपको बता दे लिस्ट आज जारी हो सकती है कॉंग्रिस प्रदेश अधेक्ष प्रतिवास सिंग प्रेस कॉंफरेंस करेंगी हर्शवर्धन संग्चौहान के साथ प्रतिवास सिंग प्रेस कॉंफरेंस करेंगी इसके लाव और इसुस है जागा तो सकते हैं तर नाम रबीट कर देएगा, साथ लोगे नाम रबीट कर देएगा तुपी चंदी बौट से शीरिमत की उमा पॉश्यन बौट नदर बंदर लोट बंदर उमन बंदर सत्रा बैंदर शीरिमत की खिनम ख़कालिगा सर कितने अबेदन आये थे इसमें और नबर दो पानपूर के में बोड़ खानी एकिनांसे पानपूर उख्रावा की शीरिमत की रावाव समझ जो है तो कॉम्स प्राइब में बेदन आये थे सर्फ हमको यह आयते हैं वो एक सो साथ है एक सो साथ है और उसमें कहीं दो थे तीन थे चाफ पान से सब्सक्राइब में और अभी जो है हमने जो स्क्रीनी कमिटी उसमें से सिंदर एंटिरेट से नहां पे इस्ट्रूप नहीं है उसको हमने आद में दिवर सब्सक्राइब होगी और उसमें दिसक्शन होगा कि इसको दिया जाए सब्सक्राइब में और सर्कार नया है ले रही है लेकि उसके साथ आप एरक्राफ की से आप निगम से समधी की सवाल है एक व्यक्ती का नाम सोशल मेडिया पर मेर के लिए लगातार वाइगल हो रहा है हलांकि बात यह भी की जारी है कि अलग-अलग निदाओं के अलग-अलग व्यक्ती प्रमुख हैं तो ऐसे में क्या कॉम्रिस अप एक जुटा का परीचे कैसे नहीं क्यों कास्मिक बाते हैं गौण किसका नाम सोशल मेर बैदातार हैक। कोई इंडिविडियोरी कोई निशी का नाम देखे तो एजन पार्टी हमने कुछ कर सकते हैं मदर यह तो एक कास्मिक बात है किसकी वहुमत आए कि कौन मेर बनेगा है तो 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 है इन शूचत बनी बाठे रहे हैं मृतbel मेर निशी करनेगा हूआए किसी ज़री कोई इंक install को जैने कायाक थवे देख अंदनी कोई नहींतना है हम बता रहे हैं नगरीगम शिमला के चुनावों के लिए कॉंग्रेस ने साथ नामों की लिस्ट जो है वो जारी कर दी है अब ऐसे में देखना होगा जिस तरीके से यहाँ पर कॉंग्रेस ने अपनी प्रात्मिक्ता बताई है कि जरूरी हो जाता है जिताओ उमीदवार जो जिताओ कैंडिडेट हो उसी को मैदान में उतारा जाए तो इन तमाम चीज़ों के मद्दे नजर लिस्ट तो जारी कर दी गई है लेकिन देखने वाली बात यह होगी कि काफी देरी से होने वाले इन चिनाओं में क्या कुछ खास रहता है क्या एक बार फिर से जित कॉंग्रेस के खाते में जाती जिस तरीके से विधान सभा चुनावों में जीत दाच हुई है या फिर बीज़ोपी पर भरुसा हिमाचे प्रदेश नगर निगम कि अगर बात करें तो उशिमला की जनता जताती दिखाई देती है तो ये प्रेस कॉंफेंस सुन रहे थे आप हर्श्वधन सिंग चोहान के साथ प्रतिवा सिंग की प्रेस कॉंफेंस ये बड़ी खबर आपको हम बता रहे हैं अब आपको हम बता रहे हैं और साथ ही आपको ये भी जानकारी दे दे क्योंकि देखे काफी एहम है शिमला नगनिगम के चुनाव अब ऐसे में जहां पर बात बीजुपी की करें या फिर बात कॉंग्रिस की करें दोनों ही पार्टी अपने पूरी दमखम के साथ पहले ही बयानबाजी भी देखने को मिर रही थी मैदान में उत्री हुई है अब आगे देखने वाली बात ये रहेगी कि जो दाव यहां पर चला गया है कॉंग्रिस की और से साथ नामों की लिस्ट जो जारी की गई है उसमें क्या खास है इसी खबर पर अधिक जानकारी के साथ शिमला से हमारे बीरो प्रदीप ठाकुर हमारे साथ जो जड़ चुके हैं प्रदीप आप से हम जानना चाहेंगे देखे जो लिस्ट जारी की गई है उस लिस्ट में किस तरीके से कॉंग्रिस अपनी जीत को यहां पा सुनिश्वत करने की कोशिश करती दिखाई थी दिल्कुल जिच्छी का देखिए अभी कुछ देर पहले ही ये लिस्ट जारी हुई है और हम कह सकते हैं कि नगर दिखाई चुनाम के लिए ये पहली लिस्ट है क्योंकि शिम्ला की बात करें तो अगर दिखाई मैं तीन धांसव अक्षित्रों की सिमाएं जो आती हैं इसमें एक शिम्ला शेरी हैं के साथ शिम्ला करामीन के कुछ बाद हैं चार बाद और सुंकी के कुछ बाद हैं तो ऐसे में यहां के जो विदायक हैं उनकी भी राए जारी है कि का इंडेट कौन होने चाहिए तो ऐसे में जो साथ सुची जारी हुई है साथ विद्वारों की उसमें यह जादा तर वो लोग थे जहां पर ज्यादा गिरोध नहीं था या हम कह सकते हैं कि महां पर जादा दावेदार नहीं थे और सिंगल नाम जो है वो स्किनिंग मेटी के पास भी जो होनों की तरफ से क्लियर किये गए थे तो यह नाम जारी हो चुके हैं जिसमें जो टोटी कंडी वार्ड है यहां से उमा कौशल को कैंडेट बनाया गया है लूर वजार से सुमर को यहां पर कैंडेट बनाया है बैनमोर से शीन reंदर ठाकूर को टिकर दिया गया है चोटा शीमल यहां पर पास्षचत रहे हैं न्यू शीमल से सुम्लता को टिकर दिया गया है पढ़्योग से जीता करोहाल कैंडेट होंगे और इसके साथ तुऊятель शाथ एक कैंडेट जो वो उनकी यहां पर सोची में उनका भी नाम है तो ऐसे मैं अभी के अब साथ बार्ट की अगर शिम्दा नगर में तुम की बात करें तो उनकी ही सोची जारी हुई है और अब एक वार फिर से इस क्रिनी कमिटी की बैटर कोगी उसके बार जो बाकी बार्ट बजते हैं वहां के कल सुभा या शाम के वक्त उनके नाम भी उनकी सोची भी जारी की जाएगी कि तेरा अप्रैल से नॉमिनेशन का प्रोसेस शुरू हो जाना है तो ऐसे मैं अब हम कह सकते हैं कि टिकट वंटन में जामिदवारों की खोशना करने में भी कॉंगर्स पार्टी ने भी बाजी मा आपने भी बहुत से चुनाव हिमाचे प्रदेश के देखे हैं बीजेपी के पाले में होती थी लेकिन आज बीजेपी वेट अन्वाच की स्थिते में रिखाई दे रही है बिल्कुल देखिए कई बार चुनाव के वक्ति जो बीजेपी दल है या आमने सामने जो दल होते हैं वो एक दुस्रे की रणिती का भी इंसार करते हैं कि वो किस रणिती के तहत कांदर रहे हैं तो समगता ये भी हो सकता है कि बारा अप्रेल का जो दिन रखा है बीजेपी में वो इसकी बज़ा ये भी हो सकती है कि तेरा अप्रेल से नॉमिनेशन होना है तो से एक दिन पहले अगर जो गोशित हो जाते हैं तो पार्टी के भीतर अंदर जो है बगती रोद ना हो क्योंकि छोटे चुनाव हैं ये कम बोटर्ड होते हैं और एक एक बोट का महत्तु रहता है तो कम समय मिले इस तरह से अगर कोई निजल्य भी पार्टी का टिकट नहीं मिलता है तो निजल्य चुनाव लगने की कोशिश करें तो उनको कम वक्त मिले इस तरह की भी कई बार रहनीती रहती है हलां कि जब बिजय पी की तरह से ये क्लियर हुआ कि हम बारा तारिको चैन्डेंट कोशित करने वाले हैं तो कंग्रस ने उससे एक दिन पहले आज यानि चैन्डेंट अपने एक सोची जारी कर दी है जहां ज्यादा बिरोध महीं है या ज्यादा कैन्डेंट वहां पर नही कर रहे हैं उनने से च्टनी होनी है पार्टी उसमें देखे कि कौन अच्छा केंडि़ेट हो सकता है जो अब यह उन्हों कर देखे चेहर मैं अब हम यह सकता है किदेरा प्रसेश शुरू हो जाएगा तो फिर आमने सामने की चक्कत दोहाई होगी जी बिल्कुल शुक्रिया प्रदीप तमाम जानकारी को दर्शों को तक पहुंचाने के लिए तो देखिए काफी खास यहाँ पर नगनिगम के चुनाव रहने वाले हैं इस बार बीज़पी भले ही वेट अन्वाच के सिती में नजर आ रही हो लेकिन देखिए मेहनत जो है दोनों पार्टियों की इस समय देखी जा सकती है